तो यहाँ पर अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर एक सबसे ज़्यादा अच्छा एंड सबसे बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन परचेस करना आप चाहते हो तो भाई आप एकदम सही वीडियो पर क्लिक किए हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे top five best camera smartphone under fifteen thousand budget. जी हाँ, जो जो स्मार्टफोन मैं आपको बताऊंगा एक से बढ़कर एक, सभी के कैमरे के अंदर आपको टॉप नॉच लेवल का एकदम अच्छा बेस्ट लेवल का camera and video recording option देखने को मिलता है। तो वीडियो को ज़रूर से लास्ट तक देखना। उससे पहले भाई आपका भाई का एक छोटा रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए आ रहे हो और ऐसी वीडियोस आप फ्यूचर पे देखना चाहते हो तो भाई फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। तो यहाँ पर नंबर फाइव पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो मोटो की तरफ से। जी हाँ, पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर अगर आप मोटोरोला का बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो Moto G seventy one smartphone है आपके लिए बहुत ही अच्छा चॉइस होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.4 इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलता है। तो मोटो का डिस्प्ले यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस देने वाला है। 60 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। डिज़ाइन की बात करें तो 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट के साथ आपको यहाँ पर 8.59 एम एम का थिकनेस देखने को मिलता है एंड 179 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस Moto G71 device के अंदर। उसके साथ साथ इस डिवाइस की प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695G एक चिपसेट आपको देखने को मिलता है जो 5G processor यहाँ पर हो जाता है। तो 5G device है, आपको काफ़ी अच्छा खासा एक डिवाइस देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात करें तो 5000 एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है 33 वाट के चार्जर के साथ। भाई यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैमरा की बात करें तो इस Moto G71 5G device के अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। तो मोटो का कैमरा यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा खासा फोटोज क्लिक करके देने वाला है। एंड यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है इस Moto G71 device के अंदर। भाई इस डिवाइस की प्राइस की बात करें तो छः जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट आपको सोलह हज़ार रुपये के अंदर फ्लिपकार्ट के अंदर देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके आप फ्लिपकार्ट पे ये जो Moto G71 5G device इसको ऑर्डर कर सकते हो, क्योंकि one of the best camera smartphone ये हो जाता है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। तो यहाँ पर नंबर फोर पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो सैमसंग की तरफ से। जी हाँ, अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर एक सैमसंग का अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो Samsung Galaxy F23 5G device है आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.6 इंच का full H D plus T F T infinity U display देखने को मिल जाता है। तो आपको पता ही होगा यहाँ पर सैमसंग का डिस्प्ले अच्छा होता है, सैमसंग बहुत ही अच्छा क्वालिटी का यहाँ पर डिस्प्ले डिज़ाइन करता है।
इसके डिज़ाइन की बात करें तो side mount and fingerprint sensor आपको मिलता है, 3.5 पॉइंट mm का ऑडियो जैक, उसके साथ साथ 8.4 mm का थिकनेस एंड 198 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। इस डिवाइस की प्रोसेसर की बात करें तो देख सकते हैं भाई काफ़ी ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर यहाँ पर यूज़ किया गया है सैमसंग की तरफ से। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G एक 5G अच्छा पावरफुल चिपसेट आपको देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। इसकी बैटरी की बात करें तो 5000 mAh का आपको बैटरी देखने को मिलता है 25 वाट के चार्जर के साथ। हालांकि I think यहाँ पर इनबॉक्स चार्जर आपको देखने को नहीं मिलेगा, अलग से आपको चार्जर को परचेज करना पड़ेगा। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कैमरा, तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो सैमसंग के लेंस के साथ आया है, तो सैमसंग का कैमरा काफ़ी अच्छा होता है, तो कैमरा क्वालिटी आपको वन ऑफ द बेस्ट देखने को मिलेगा इस डिवाइस के अंदर। उसके बाद 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो भाई देखो सैमसंग का डिवाइस है, camera quality one of the best आपको मिलने वाला है, जो एक अच्छा बात हो जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो यहाँ पर four G B plus one twenty eight G वाला वेरिएंट आपको फ्लिपकार्ट के अंदर सोलह हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। तो अगर आप अभी ये परचेस करना नहीं चाहते हो तो बैंक ऑफर लगा लो, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड कुछ भी लगा लो, आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ये जो Samsung Galaxy F23 5G device आपको देखने को मिल जाएगा, जो I think आपके लिए एक बेस्ट डील हो जाता है, क्योंकि सैमसंग का कैमरा भाई डिस्प्ले सब कुछ अच्छा है, बहुत ही अच्छा लेवल का है। तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप फ्लिपकार्ट के अंदर इस डिवाइस को ऑर्डर कर सकते हो। तो यहाँ पर नंबर थ्री पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो ओप्पो की तरफ से। जी हाँ, अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर एक ओप्पो का बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो Oppo K10 4G device है आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.59 इंच का एक full H D plus I P S L C D display देखने को मिल जाता है ओप्पो की तरफ से एंड 90 हर्ट्ज का आपको फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। उसके साथ साथ डिज़ाइन की बात करें तो 3.5 mm का audio jack, side mounted fingerprint sensor and 8.4 mm का थिकनेस एंड यहाँ पर 189 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस Oppo K10 4G device के अंदर। इसकी प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 एक 4G chipset देखने को मिल जाता है। हालांकि 4K तक वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, 1080p 30 FPS तक आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे इस डिवाइस के अंदर। बैटरी की बात करें तो 5000 mAh का बैटरी और 33 वाट चार्जर के साथ आपको देखने को मिलता है। भाई सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कैमरा की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा देखने को मिलता है इस Oppo K10 4G device के अंदर। एंड यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर, जो वन ऑफ द बेस्ट हो जाता है, क्योंकि भाई देखो ओप्पो का स्मार्टफोन है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी आपको देने वाला है। इसकी प्राइस की बात करें तो देखो फ्लिपकार्ट के अंदर six G B plus one twenty eight G वाला वेरिएंट आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा।
तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ पर फ्लिपकार्ट को ऑर्डर कर सकते हो। ये देखो ओप्पो का स्मार्टफोन है, आपको design, display, battery performance, UI experience, camera सब कुछ अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो अगर आप एक बेस्ट स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो, कैमरा स्मार्टफोन पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर, तो Oppo K10 को आप परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर नंबर टू पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो वीवो की तरफ से। जी हाँ, अगर आप एक वीवो का बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर, तो ये जो Vivo T one five G device है आपके लिए one of the best choice होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.58 इंच का full H D I P S L C D display देखने को मिल जाता है। भाई यहाँ पर देखो 120 हर्ट्ज का आपको फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है इस Vivo T one five G device के अंदर। इसके डिज़ाइन की बात करें तो थ्री पॉइंट फाइव एम का audio jack, side mounted fingerprint sensor आपको मिलता है, 8.25 एम एम का आपको थिकनेस देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर, 187 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है। तो काफ़ी भारी यहाँ पर डिवाइस आपको देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर प्रोसेसर की बात करें तो स्नैपड्रैगन 695G एक 5G चिपसेट आपको देखने को मिलता है इस Vivo T one five G device के अंदर। इसकी बैटरी की बात करें भाई तो 5000 एम एच का बैटरी, उसके साथ साथ 18 वाट का चार्जर देखने को मिलता है। इस डिवाइस की कैमरा की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा मेन है कैमरा। जी हाँ, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा यानी 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा वीवो की तरफ से, 2 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा आपको देखने को मिलता है एंड उसके साथ साथ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो भाई देखो वीवो का 50 मेगापिक्सल कैमरा काफ़ी अच्छा क्वालिटी आपको देने वाला है। और इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो तो फ्लिपकार्ट पे पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के अंदर फोर जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरियंट आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो कर सकते हो, क्योंकि Vivo T one five G device पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर one of the best camera smartphone हो जाता है। तो इस Vivo T one five G device का भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट आप ऑर्डर कर सकते हो। तो यहाँ पर सबसे ऊपर एंड नंबर वन पे जो आपको देखने को मिलता है वो पोको की तरफ से। जी हाँ, ये जो स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आई थिंक दोस्तों सबसे ज़्यादा बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन हो जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Poco M four Pro four G. जी हाँ, ये जो Poco M four Pro four G device है आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.43 इंच का full H D plus AMOLED display मिलता है। जी हाँ, यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है 90 हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ। इसके डिज़ाइन की बात करें तो फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिलता है साइड माउंटेन एंड 3.5 mm का ऑडियो जैक, उसके साथ साथ 8.08 mm का थिकनेस आपको देखने को मिलता है एंड 179.5 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है, जो एक अच्छा खासा बात हो जाता है। इसकी प्रोसेसर की बात करें तो मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी सिक्स, जी हाँ, यहाँ पर एक फोर जी प्रोसेसर है, ये फाइव जी डिवाइस नहीं है। आप चाहो तो Poco M four Pro five G तक भी जा सकते हो, पर यहाँ पर मैंने फोर जी को रखा है। इसकी बैटरी की बात करें तो 5000 एम एच का 5000 एम एच का बड़ी बैटरी 33 वाट के चार्जर के साथ, जो एक अच्छा खासा बात हो जाता है। अब देखो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट कैमरा। जी हाँ, मैंने इसको नंबर वन पर रखा है क्योंकि यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा एंड यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो देखो इस Poco M four Pro four G device के अंदर आपको चौंसठ मेगापिक्सल का अच्छा बहुत ही बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है, इसलिए मैंने इसको नंबर वन पर रखा है। इसका प्राइस भी यहाँ पर ज़्यादा नहीं है अमेजोन पे। जी हाँ, ये डिवाइस आपको अमेजोन पे six G B plus sixty four G वाला जो बेस्ट वेरिएंट है चौदह हज़ार नौ सौ रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके ये जो Poco M four Pro four G device इसको आप परचेस कर सकते हो। क्योंकि देखो अगर आपके लिए कैमरा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड परफॉर्मेंस इंपॉर्टेंट है तो बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन ये हो जाता है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। क्योंकि देखो बाकी सारे जो मैं आपको डिवाइस बताया उनमें फिफ्टी मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है, पर यहाँ पर इस Poco M four Pro four G device के अंदर आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का अच्छा बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कैमरा देखने को मिलता है। तो इसको आप परचेस कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे वो टॉप फाइव सबसे अच्छा कैमरा स्मार्टफोन कौन से हैं जो आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर मिलता है। तो भाई लोग देखो सारे स्मार्टफोन की बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप ऑर्डर कर लेना जो आपका बजट है, जिस फ़ोन को आप परचेस करना चाहते हो। एक से बढ़कर एक सभी फ़ोन बहुत ही अच्छा है। तो आज की इस वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कर देना, क्योंकि भाई आपका एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। और आपके दोस्त के पास ये वीडियो शेयर ज़रूर से कर देना ताकि आपके दोस्त को भी पता चल जाए पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर सबसे अच्छा कैमरा स्मार्टफोन कौन सा हो जाता है। और भाई चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको भी ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको फ्यूचर पे हमारे यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगा। और आप किसी और भी प्राइस रेंज के अंदर अगर बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो यहाँ पर आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा। बीस हज़ार रुपये के अंदर कौन से कौन से स्मार्टफोन बेस्ट कैमरा वाला है उसका वीडियो मैंने आपको बना दिया है। तो फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत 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 ज़्यादा यार धन्यवाद।